हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel success junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आरआरबी एग्जाम जो भी चल रहा है आइसोलेटेड और मिनिस्ट्रियल कैटेगरी का, यानी कि जो भी स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आती है, जो भी मेडिकल स्टाफ की वैकेंसी आती है आरआरबी का, तो सबसे पहले उसका एग्जाम स्टार्ट हो चुका है। 15 दिसंबर की बोथ शिफ्ट, सुबह और शाम दोनों शिफ्ट का हम जीके और साइंस का एनालिसिस लेकर के आ गए हैं। और साथ ही साथ में आपको ये बता दें, कंप्यूटर के बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं और वही स्टैटिक प्रश्न पूछे जा रहे हैं कंप्यूटर के, तो परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। जो प्रश्न हमने कराए हैं सेम टू सेम वही प्रश्न आपको साइंस के भी देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए, रेलवे NTPC जिन्होंने भरा है, rrc group D जिन्होंने भरा है, उसके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम तो पेपर बहुत सारे बनेंगे और वह क्वेश्चन कहाँ से लाएंगे, यही क्वेश्चन रिपीट होकर के आने वाले हैं। तो आपको सारी वीडियो देखनी है, हम अलग से प्लेलिस्ट बना दे रहे हैं, तो सारी वीडियो आप देखते रहिएगा। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर कि पहला प्रश्न क्या पूछा गया था सुबह की शिफ्ट में। 2019 में आईसीसी वर्ल्ड कप में कितनी टीमों ने भाग लिया था, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका आंसर है 10 टीमों ने भाग लिया था। अब आपसे ये पूछा जाएगा कौन जीता था और कौन उपविजेता रहा था। तो इंग्लैंड ने इसको जीत लिया था और उपविजेता जो है न्यूजीलैंड रहा था। इंग्लैंड के कप्तान आपसे पूछे जा सकते हैं, न्यूजीलैंड के कप्तान आपसे पूछे जाते हैं और भारतीय टीम के कप्तान कौन थे ये आपसे पूछा जा सकता है। इतने सारे प्रश्न जो हैं बन सकते हैं। और बाउंड्री के आधार पर फाइनल का डिसाइड किया गया था कि कौन फाइनलिस्ट है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। प्रश्न नंबर दो आया था, सी डबल ओ एच किस ग्रुप से संबंधित है? तो कार्बोक्सी ग्रुप से संबंधित है सी डबल ओ एच। एसिटिक अम्ल आपने सुना होगा, तो एसिटिक अम्ल में जो भी जो ग्रुप आता है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, तो कार्बोक्सी ग्रुप से संबंधित है सी डबल ओ एच। ठीक है, प्रश्न नंबर तीन है, जब कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से नीचे गिरती है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा के साथ में क्या परिवर्तन होता है? ये सारे प्रश्न हमने अपनी साइंस वाली वीडियो में कराए हैं। तो देखिए, जो उसकी स्थितिज ऊर्जा होती है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती जाती है, जैसे जैसे वो नीचे आती जाती है गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और जैसे ही वो जमीन से टकराती है तो वो फिर से स्थितिज ऊर्जा उसकी आ जाती है। ठीक है, प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। आज आपसे पूछा था कि रोम की फुल फॉर्म क्या है, तो रीड ओनली मेमोरी होती है रोम की फुल फॉर्म। अब आपसे रैम की फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, यूआरएल का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, सीपीयू का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। तो फुल फॉर्म से संबंधित एक प्रश्न आ रहे हैं। ठीक है, उसके बाद प्रश्न पूछा था एमआईसीआर की फुल फॉर्म क्या है, तो मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, ये आपका एमआईसीआर का फुल फॉर्म होता है, तो ये आपसे पूछा गया है। माउस और कीबोर्ड किस प्रकार की डिवाइस है, तो इनपुट डिवाइस है, आपको पता है। ये सारे कंप्यूटर के प्रश्न जो हैं वो आपके प्रश्न में, आपके प्रश्न पत्र में देखने को मिल रहे हैं। तो RRB NTPC वालों भाई ध्यान से देख लो इसको। ठीक है, प्रश्न आया था वंदे मातरम किसने लिखा है, तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम लिखा है। उसके बाद वायु प्रदूषण और ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित एक प्रश्न था, क्या प्रश्न था ये हमें बता नहीं पाए हैं, जो भी हमको बता रहे थे भैया। तो प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं, सर्वाइकल कैंसर का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट कराया जाता है, तो इसका आंसर है पैप स्मीयर या फिर पैप टेस्ट कराया जाता है। अब सर्वाइकल कैंसर क्या होता है, तो स्त्रियों के गर्भाशय में जो कैंसर होता है उसे सर्वाइकल कैंसर कहते हैं। तो उसका टेस्ट कराने के लिए कौन सा टेस्ट कराया जाता है उसका पता लगाने के लिए, तो पैप स्मीयर या फिर पैप टेस्ट कराया जाता है।
चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर दस है, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर किस पर आधारित थे? तो वैक्यूम ट्यूब पर आधारित थे फर्स्ट जनरेशन के जो भी कंप्यूटर थे। अब आपसे सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन, सारे जनरेशन के पूछे जा सकते हैं, तो आपको ये पढ़ करके जाना है NTPC में। गुरु शिखर की चोटी किस पहाड़ी क्षेत्र में स्थित है, ये आपसे पूछा गया, स्टैटिक का प्रश्न है। हमने अपनी स्टैटिक जीके वाली जो वीडियो बनाई है, जो प्लेलिस्ट है, आप जाकर के देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण होगी आपके लिए। तो इसका आंसर है अरावली पर्वत श्रृंखला में स्थित है गुरु शिखर, सबसे ऊंची चोटी है अरावली पर्वत श्रृंखला की। चलते हैं प्रश्न नंबर बारह की ओर। जवाहरलाल नेहरू कब से कब तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे? तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू रहे थे। तो ये अगर प्रधानमंत्रियों से संबंधित प्रश्न पूछ रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि सारे के सारे प्रधानमंत्री आपसे पूछे जाएंगे जिन्होंने भी अच्छे कार्य किए हैं, जिन्होंने भी ऐतिहासिक कार्य किए हैं। प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी से संबंधित बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं, उनकी किताबें आप देख लीजिएगा। हालांकि हम एक बहुत जल्दी वीडियो लेकर के आने वाले हैं भारत के प्रधानमंत्री के ऊपर, ठीक है। प्रश्न नंबर तेरह है, 2019 का कौन सा मेला यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया? इसका आंसर है कुंभ का मेला। तो कुंभ का मेला यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया। अब आपसे पूछा जा सकता है कि कुंभ का मेला कहां कहां पर लगता है? तो जहां जहां भी कुंभ का मेला और अर्ध कुंभ का मेला लगता है, जिस जिस नदी के किनारे लगता है, वो सारे आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। प्रश्न नंबर चौदह आया था, कौन सी धातु ठंडे या गर्म जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है? हालांकि ऑप्शन वो नहीं बता पाए थे, लेकिन हम आपको इसका आंसर बता देते हैं। चार ऐसी धातु हैं जो क्रिया नहीं करती हैं, तो सोना, चांदी, तांबा और जस्ता। इनमें से कोई भी आपको ऑप्शन दिखे आप आंसर लगा करके आ जाइएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा था, बल का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका आंसर है न्यूटन जो है वो बल का एसआई मात्रक होता है। ये भी हमने अपनी विज्ञान वाली वीडियो में कराया है। विज्ञान की प्लेलिस्ट जो है साइंस की, वो आपको स्क्रीन के लास्ट में मिल जाएगी। जैसे ही वीडियो खत्म होगी आपको स्क्रीन के ऊपर ही मिल जाएगी। तो साइंस की वो प्लेलिस्ट जाकर के आप देख लेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। प्रश्न नंबर सोलह आया था कि कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है, ठीक है। तो हम पूरी आपको बता देते हैं कहाँ कहाँ से गुजरती है, हालांकि उसमें ऑप्शन एक ही था। तो देखिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम से गुजरती है कर्क रेखा। याद करने की ट्रिक ट्रिक तो हमने आपको बताई था जब हम आपको ये याद करा रहे थे अपने वीडियो में। तो मित्र पर गमछा झार, आप इतना याद कर लीजिए, ये सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। अगर आप हमारी वो वीडियो भी देख लेंगे तो भी आपको याद हो जाएगा। बहुत से प्रश्न हमारी उसी प्लेलिस्ट में से आए हैं। प्रश्न नंबर सत्रह आया है कि गहिरमाथा समुद्री वन्य जीव अभ्यारण्य किसके संरक्षण से संबंधित है? तो समुद्री कछुआ के संरक्षण से संबंधित है गहिरमाथा वन्य जीव अभ्यारण्य। प्रश्न नंबर अठारह आया था, जब कोई गतिशील बस, बस जो है अचानक रुकती है तो आप लोग आगे की ओर झुक जाते हैं, उसका रीजन क्या है? तो जड़त्व के कारण हम आगे की ओर झुक जाते हैं, आपको पता ही होगा। प्रश्न नंबर उन्नीस, सत्रह सौ तिरानवे का स्थायी बंदोबस्त बंदोबस्त जो है किसके समय में लागू हुआ था? तो इतिहास से भी प्रश्न बन रहे हैं और वही जो आपको हमने बताया था प्राचीन इतिहास और मेडिवल से ही प्रश्न बन रहे हैं। इसका आंसर लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। प्रश्न बीस है, 2023 एफसी एशियन कप कहाँ होगा? तो चीन में होगा 2023 का एफसी एशियन कप। देखिए चीन जो है न्यूज़ में रहा है, क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से, ठीक है। वुहान शहर भी न्यूज़ में रहा है, तो आपसे पूछा जा सकता है वुहान शहर कहाँ पर है। चीन में होने वाले जो भी प्रतियोगिता हैं वो आपसे पूछी जा सकती हैं। तो जो एफसी एशियन कप है वो 2023 का कहाँ पर होगा? चाइना में होगा। प्रश्न नंबर इक्कीस है, असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो इसका आंसर 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था, ठीक है।
प्रश्न नंबर बाईस है, संवाद कौमुदी के संपादक कौन थे? देखिए, असहयोग आंदोलन आया हुआ है तो गांधी जी ने जितने भी आंदोलन चलाए हैं वो आपके सारे महत्वपूर्ण हो जाएंगे। करो या मरो का नारा कब दिया था, ये सारे प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं, तो गांधी जी के भी प्रश्न आप याद करके चलिएगा। संवाद कौमुदी के संपादक कौन है? तो राजा राममोहन राय जो है वो संवाद कौमुदी के संपादक हैं। तो एक संपादक से भी प्रश्न आ रहा है, भारत के केरल राज्य में सबसे ज्यादा थोरियम किस में पाया जाता है? तो जो मोनोजाइट रेत होती है उसमें आपका थोरियम पाया जाता है, वो भी सिर्फ और सिर्फ केरल में ही पाई जाती है, केरल के समुद्री तटों के किनारे, ठीक है। तो मोनोजाइट से आपको थोरियम मिलता है। प्रश्न नंबर चौबीस था, किस रोग को टीकाकरण से रोका नहीं जा सकता है? इसका आंसर है खाज और खुजली जो होती है उसे किसी भी टीकाकरण से कोई भी इंजेक्शन लगा करके नहीं रोका जा सकता है, तो ये महत्वपूर्ण है। अब देखिए खाज और खुजली किसकी वजह से होती है ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको क्लियर करके चलना है। प्रश्न नंबर पच्चीस है, जंग से बचने के लिए लोहे के ऊपर किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो जस्ते की परत चढ़ाई जाती है जंग से बचने के लिए, और इस क्रिया को गैल्वेनाइजेशन कहते हैं भाई। तो गैल्वेनाइजेशन आपसे पूछा जा सकता है, अभी आपसे पूछा जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, आपसे पूछा जा सकता है गैल्वेनाइजेशन की क्रिया क्या होती है, उससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। उसका प्रश्न नंबर छब्बीस है, यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है? जैसा कि हमने आपको बताया है कंप्यूटर से बहुत सारे प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, तो यूआरएल की जो फुल फॉर्म है वो है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो ये आपकी यूआरएल की फुल फॉर्म है। अब सीपीयू की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है, रैम, रोम, डिस्क, इनसे संबंधित प्रश्न आपसे बराबर पूछे जाएंगे, यानी कि कंप्यूटर भर भर के आ रहा है, हर शिफ्ट में आपको देखने को मिलने वाला है। तो NTPC वालों मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, और आरआरसी ग्रुप वाले मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये सारे प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है, बार बार रिवाइज कर लीजिए। मैं आपके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दे रहा हूं, ठीक है। ऑल एग्जाम एनालिसिस करके एक प्लेलिस्ट है, आप देखेंगे उसमें ये सारे जो एग्जाम के एनालिसिस है उसमें जाएंगे। इसके बाद क्या है, अभी हम वहाँ पर जेल प्रहरी का एनालिसिस करा रहे हैं, वो सारे पेपर भी हैं आपके, ये रेलवे के भी वहीं जा रहे हैं उसी प्लेलिस्ट में। उसके बाद NTPC होगा तो NTPC भी उसी प्लेलिस्ट में जाएगा। तो सारे पेपर आज आपको मिल जाएंगे, धीरे धीरे जैसे जैसे पेपर होते रहेंगे हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो प्लेलिस्ट में जाकर के आपको ये सारे वीडियो देखने हैं क्योंकि महत्वपूर्ण है आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए, ठीक है। तो ये इतने प्रश्न हमको मिले थे और जो भी प्रश्न मिलेंगे हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे दोनों शिफ्ट के, क्योंकि आपको आज मतलब आज तो मतलब जब भी ये पेपर होगा आपको फतह करना है railway NTPC, railway RRC group और आइसोलेटेड कैटेगरी, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, नए पेपर का एनालिसिस करेंगे। लेकिन इसके लिए जरूरी है आप क्या कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सामने नोटिफिकेशन बेल दी होगी उसको दबा लेंगे तो जैसे ही हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे सीधे आपके पास वो वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप डायरेक्ट जाकर के देख सकते हैं, क्योंकि हम बराबर यहाँ पर एग्जाम का एनालिसिस करते रहेंगे। तो वहां से आप अगर देख लेंगे तो आपको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में। जगह जगह से हम आपके क्वेश्चन कलेक्ट करते हैं, उसके बाद आपको सॉल्व करके बताते हैं, तो बहुत मेहनत लगती है भाई। लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दे दीजिएगा। तो जल्द ही मिलते हैं नए पेपर के एनालिसिस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।